Hello guys, my name is Rachna Nawani, welcome to Bio Chem Tutorial. आज के लेक्चर में हम एक इंपॉर्टेंट टॉपिक को डिस्कस करेंगे जो कि हमारे पास है gel electrophoresis. Gel electrophoresis process में क्या होता है, नाम से ही पता चल रहा है कि जेल, इसमें हम एक टाइप का जेल यूज़ करते हैं। वो जेल हम कहाँ से ऑब्टेन करते हैं, वो जेल हम सी वीड से ऑब्टेन करते हैं। वो सीड वी क्या है हमारे पास, वीट, वो सी वीड से हमारे पास एल्गी है जिसमें कि जिलेडियम इसका मेन सोर्स है, जिससे कि हम जेल ऑब्टेन करते हैं। इस प्रोसेस के लिए हम क्यों ये प्रोसेस अपनाते हैं, ध्यान से सुनिएगा। ये प्रोसेस हम इसलिए यूज़ करते हैं, इसमें हम डीएनए के फ्रैगमेंट को सेपरेट करने का प्रोसेस देखते हैं, या इस प्रोसेस के अंदर हम डीएनए के फ्रैगमेंट को छोटे-छोटे पीस में कन्वर्ट करके उसको जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस प्रोसेस में उसको कट कर लेते हैं और उसके बाद हम उसमें प्रोसेस कट करने के बाद डीएनए फ्रैगमेंट को कट करने के बाद उसको ऑब्जर्व करा जाता है। अब ऑब्जर्व क्यों करते हैं या डीएनए फ्रैगमेंट को हमने जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस करने की प्रोसेस क्यों पड़ी, ठीक है। तो जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस प्रोसेस में क्या होता है, अगर कोई भी डिस्प्यूट कंडीशन है या हमने डीएनए को मैचिंग कराना है तो उसके लिए भी हम जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस प्रोसेस को यूज़ करते हैं। तो ये एक टेक्निक है जिसमें कि हम आइसोलेट करते हैं डीएनए के फ्रैगमेंट्स को, उस प्रोसेस को हम जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस प्रोसेस कहते हैं। अब इलेक्ट्रोफोरेसिस प्रोसेस है तो इट मीन्स इसमें इलेक्ट्रोड होंगे, इलेक्ट्रोड होंगे तो पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज होगा। अब हम पढ़ते हैं जो हमारा डीएनए होता है तो डीएनए के ऊपर नेगेटिव चार्ज होता है। अब ध्यान से सुनना, डीएनए के ऊपर आपने बायोमॉलिक्यूल्स में भी पढ़ा है, मॉलिक्यूलर biology में भी पढ़ा है, डीएनए के ऊपर नेगेटिव चार्ज होता है। डीएनए के ऊपर नेगेटिव चार्ज क्यों होता है? क्योंकि डीएनए में फॉस्फेट ग्रुप प्रेजेंट होता है, ठीक है, तो उसकी वजह से डीएनए में क्या होता है, नेगेटिव चार्ज होता है। तो नेगेटिव चार्ज, नेगेटिव को कौन अट्रैक्ट करेगा, पॉजिटिव चार्ज अट्रैक्ट करेगा। तो पॉजिटिव चार्ज की तरफ ये नेगेटिव चार्ज अट्रैक्ट होते हैं। जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस में हम एक ट्रे लेते हैं, एक कंटेनर लेते हैं, प्लेट लेते हैं जिसमें कि हमने ये प्रोसेस कंप्लीट करानी होती है। तो इस प्रोसेस को कंप्लीट होने के लिए हमें क्या चाहिए, एगार जेल चाहिए। वो एगार जेल क्या होता है, हमारे पास जिलेडिनियम है जिसका यूज़ हम इस प्लेट के अंदर उस जेल को डालते हैं। उसके बाद हमने डीएनए फ्रेगमेंट्स को यहाँ पर देखिएगा, gel electrophoresis process to separate या isolate of DNA fragment. Gel electrophoresis वो प्रोसेस है जिसमें कि हम डीएनए के फ्रेगमेंट को आइसोलेट या सेपरेट करते हैं। अब इसके लिए हमारे पास टेक्निक होती है कि किस तरीके से हमने डीएनए के फ्रेगमेंट को आइसोलेट करना है। इसके लिए जिस प्रोसेस का हम यूज़ करते हैं उसको जेल electrophoresis कहते हैं। इस प्रोसेस में होता क्या है, हमने एक प्लेट लेनी है या आप कह लीजिएगा कि एक ट्रे लेंगे, जैसे कि यहाँ पर एक ट्रे लेंगे, ट्रे में डीएनए के फ्रेगमेंट को हम डाल देते हैं। अब डीएनए के फ्रेगमेंट में कैसा चार्ज होता है? डीएनए में नेगेटिव चार्ज होता है। नेगेटिव चार्ज क्यों होता है? क्योंकि उसमें फॉस्फेट ग्रुप प्रेजेंट होता है, इसलिए डीएनए में नेगेटिव चार्ज होता है। इतना समझ में आया आपके? इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज है। अब नेगेटिव चार्ज किसके ऊपर है? अब ध्यान देना, नेगेटिव चार्ज किसमें? डीएनए फ्रेगमेंट में नेगेटिव चार्ज होता है। अंदर हमने इस ट्रे के अंदर क्या डाला? जेल डाला। वो जेल क्या है आपके पास? एगार जेल। एगार जेल क्या है हमारे पास? यहाँ पर देखिएगा, एगार जेल आप किससे ऑब्टेन करते हैं? एगार जेल हम एल्गी से ऑब्टेन करते हैं। एल्गी क्या है हमारे पास? सी वीड्स, ठीक है। तो जिलेडिनम और ग्लेसिलेरिया आपके पास ये सी वीड्स हैं जिनसे कि आप एगार जेल ऑब्टेन करते हो। इसको आप एगार एंड एगारोस जेल भी कहते हैं, आप कंफ्यूज नहीं होंगे, ठीक है। तो इस जेल electrophoresis में आप क्या यूज़ करते हैं? एगार एंड एगारोस जेल का यूज़ करते हैं, जो कि आपको किससे ऑब्टेन होता है? सीवीड से ऑब्टेन होता है। सीवीड क्या है? एल्गी है, और इनके इस सीवीड का नाम क्या है? जिलेडिनम और ग्लेसिलेरिया, ये दोनों ही आपके पास एल्गी। <clears throat> आपने एक प्लेट लेनी, प्लेट में आपने डीएनए फ्रेगमेंट को डाल देंगे, ठीक है। डीएनए फ्रेगमेंट के ऊपर नेगेटिव चार्ज होता है। ट्रे के अंदर क्या डाला आपने? एगार जेल डाला। एगार जेल इसमें कि क्या होता है? एगार जेल डाला इस ट्रे में आपने, यहाँ पर क्या है, इलेक्ट्रोड से कंडक्ट कर दोगे और ये पॉजिटिव किसको अपनी ओर अट्रैक्ट करेगा? नेगेटिव को अट्रैक्ट करेगा। फिर आपने क्या करना है सेकंड प्रोसेस में, इसी आप कंटेनर में, इसी मीडियम में जिसमें एगार जेल है प्लस डीएनए फ्रेगमेंट है, नेक्स्ट स्टेप में आप क्या करेंगे? केमिकल का यूज़ करेंगे। वो केमिकल सब्सटेंस क्या है आपके पास? वो केमिकल सब्सटेंस आपके पास इथिडियम ब्रोमाइड है, ठीक है। इथिडियम ब्रोमाइड आपके पास ये केमिकल सब्सटेंस है जिसमें कि आप इथिडियम ब्रोमाइड जब इसमें डालते हो, ठीक है, तो इथिडियम ब्रोमाइड केमिकल भी डाल दिया आपने, किसके अंदर डाला? एगारोस जेल के अंदर या अगार जेल के अंदर जो ट्रे में आपने ले रखा है, ठीक है, उसमें क्या है? डीएनए के फ्रेगमेंट है, केमिकल भी डाल दिया इथिडियम ब्रोमाइड। और अब ये एगार जेल क्या करता है? केमिकल भी डाल दिया, अब डीएनए फ्रेगमेंट के पास नेगेटिव चार्ज है, नेगेटिव पॉजिटिव की तरफ अट्रैक्ट होंगे या पॉजिटिव नेगेटिव को अपनी ओर अट्रैक्ट करेगा। तो ये जो अगार जेल होता है इसमें सीविंग इफेक्ट होता है, ये इंपॉर्टेंट है। एगार जेल में क्या इफेक्ट होता है?
एगार जेल में सीविंग इफेक्ट होता है, मीन छन्नी की तरह काम करता है, छानने का काम करता है। ये डीएनए के छोटे छोटे फ्रैगमेंट को सेपरेट कर देता है। कुछ फ्रैगमेंट्स हमारे पास छोटे बनते हैं, कुछ फ्रैगमेंट्स हमारे पास बड़े बड़े बन जाते हैं, छोटे फ्रैगमेंट बड़े फ्रैगमेंट। तो हम छोटे छोटे फ्रैगमेंट्स को क्या कर देंगे, सेपरेट कर देंगे। तो ये अगार जेल ही एक छलनी की तरह काम करता है, यहाँ पर डीएनए फ्रैगमेंट को सेपरेट करने का काम करता है, छलनी की तरह काम करता है। इसलिए इस एगार जेल का यहाँ पर सीविंग इफेक्ट शो कर रहा है यहाँ पर इस जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस प्रोसेस के लिए। नेक्स्ट हमने इथिडियम ब्रोमाइड भी डाल दिया, केमिकल सबस्टांस डाल दिया, जरूर कुछ ना कुछ केमिकल रिएक्शन होगी। जैसे ही हम इस मीडियम में जिसमें एगार जेल है, डीएनए फ्रेगमेंट्स भी है <clears throat> और केमिकल सब्सटेंस आपने डाला उसमें इथिडियम ब्रोमाइड, उसमें इथिडियम ब्रोमाइड में ऑरेंज डालते ही ऑरेंज कलर के बैंड्स बन जाते हैं, छोटे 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 ऑरेंज कलर के, कुछ छोटे कुछ बड़े, ठीक है, बड़े दूर की तरफ होंगे, छोटे नज़दीक की तरफ होंगे, छोटे आपको जल्दी दिखाई देंगे। तो इथिडियम ब्रोमाइड के साथ रिएक्ट कराने पर, और इथिडियम ब्रोमाइड जब केमिकल सब्सटेंस आप इसमें डालते हो, ठीक है, और उसके बाद इथिडियम ब्रोमाइड का ऑरेंज कलर आता है। लेकिन ये ऑरेंज कलर के बैंड आपको कब दिखाई देते हैं, जब आप उसमें कुछ लाइट डालते हो, कुछ रेज डालते हो। वो कौन सी रेज है, अल्ट्रावायलेट रेज। वो कौन सी रेज है, अल्ट्रावायलेट। अब आपको पता है अल्ट्रावायलेट रेज क्या होती है, हमारी बॉडी के लिए हार्मफुल होती है। लेकिन हम इस प्रोसेस के करने के लिए जब हम इथिडियम ब्रोमाइड डालते हैं, ऑरेंज कलर के बैंड्स बनते हैं, उसको देखने के लिए हम क्या समझ लीजिएगा कि आप किसी चीज़ में टॉर्च चमका रहे हो, तो जैसे ही हम अल्ट्रावायलेट रेज उसमें पड़ती है तो वो क्या होता है, आपको चमकता हुआ दिखाई देता है। तो ऑरेंज कलर की जगह जगह आपको बैंड बने हुए दिखाई देते हैं। अब वो बैंड आप क्या करते हो, उन बैंड्स को वहाँ वहाँ पर कट कर लेते हो और आपके पास ये सेपरेट ऑरेंज कलर के फ्रेगमेंट्स जो आपको दिखाई देते हैं उनको सेपरेट कर देते हो, और इसी सेपरेट करने की प्रोसेस को इल्यूशन कहते हैं। इल्यूशन मीन्स सेपरेट करना डीएनए के फ्रेगमेंट्स को, ठीक है, और इसी प्रोसेस को जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस प्रोसेस कहते हैं। अब हमने जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस प्रोसेस में क्या पढ़ा, डीएनए के फ्रेगमेंट को सेपरेट करना या isolation, isolation of DNA fragment. अब डीएनए के फ्रेगमेंट ऐसे ही आइसोलेट नहीं होते, पहले हमको उसके लिए मीडियम चाहिए। वो मीडियम क्या है, एगारोस जेल है, ठीक है। डीएनए में नेगेटिव चार्ज होता है, नेगेटिव इलेक्ट्रोड की तरफ आकर्षित हो रहे, पॉजिटिव चार्ज की तरफ नेगेटिव पॉजिटिव, ठीक है। और एगारोस जेल है, फिर केमिकल सब्सटेंस मिला है उसमें इथिडियम ब्रोमाइड, ऑरेंज कलर के बैंड बनते हैं। लेकिन ये कब विजिबल होते हैं, जब आप उसमें अल्ट्रावायलेट रेज डालते हो। अल्ट्रावायलेट रेस डालने पर ये चमकते हुए ऑरेंज कलर के बैंड आपको दिखाई देते हैं। अब आप यहाँ पर इन बैंड्स में छोटे छोटे जो कट बने हुए बैंड्स बने हुए छोटे छोटे पीस में फ्रैगमेंट्स को जो आपको ऑरेंज कलर के फ्रैगमेंट्स या बैंड्स आपको दिखाई देते हैं, इनको आप कट कर सकते हो। कट करने के बाद आप डीएनए फ्रैगमेंट को आइसोलेट करते हो। इसी प्रोसेस को इल्यूशन कहते हैं और इस टेक्निक से जेल electrophoresis प्रोसेस में आप डीएनए फ्रैगमेंट को आइसोलेट कर लेते हो। I think स्टूडेंट आपको ये प्रोसेस समझ में आई होगी कि किस टेक्निक से और किस तरीके से जेल electrophoresis प्रोसेस काम कर रही है और डीएनए फ्रैगमेंट को किस तरीके से आप आइसोलेट कर सकते हो। अगर आपको ये लेक्चर समझ में आया होगा तो प्लीज़ चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें और अपने फ्रेंड के साथ वीडियो को शेयर करें। Thank you for watching.